पे या भड़काने पे।
कपीश श्रीवास्तव हैं, कपीश श्रीवास्तव हैं समाजवादी पार्टी की तरफ से, उनसे मैं जवाब ले लेता हूं। कपीश जी, अब सबकी निगाहें, क्योंकि अभी अगर यूपी में देखा जाए तो कोई मजबूत विपक्षी दल है तो वो समाजवादी पार्टी है, लेकिन सवाल यही है कि 2024 लोकसभा चुनाव में अखिलेश की रणनीति क्या होगी, क्योंकि अभी तक जो जो संभावनाएं होती हैं गठबंधन की वो आप सब कुछ कर चुके हैं। बुआ बबुआ यानी बीएसपी समाजवादी पार्टी गठबंधन वो फेल हो चुका है, congress के साथ गठबंधन वो आपका फेल हो चुका है, अभी विधानसभा चुनावों में आरएलडी के साथ गठबंधन किया था, तमाम छोटे दलों के साथ गठबंधन किया था, वो फेल हो चुका है। 2024 में अखिलेश की रणनीति क्या होगी? क्या फिर मायावती साथ आएंगी? क्या उनके साथ फिर राहुल गांधी आएंगे? क्या होने वाला है?
रवि भाई, सबसे पहली चीज तो ये है कि बहन मायावती जी को समाजवादी पार्टी की तरफ से मैं हार्दिक उनके जन्मदिन पर शुभकामनाएं देता हूं, उनके दीर्घायु की कामना करता हूं। अब सबसे पहली चीज ये है कि शोषितों और वंचितों की लड़ाई लड़ने वाली समाजवादी पार्टी के लिए मुद्दे प्रखर होते हैं, उसके लिए आस्था प्रखर नहीं होती। हम किसी धर्म और जाति को बांट करके कतई ना देखे हैं ना देखेंगे। <clears throat> सत्तासीन हम हो ना हो, ये एक दिगर की बात। हमारे मित्र तो बता रहे थे कि उन्होंने अल्पसंख्यक वर्ग के लोगों को इसलिए टिकट नहीं दिया क्योंकि वो जीत करके नहीं आ पाते, यानी उन्हें वो पहले ही हारा हुआ मान लिए। और ये पूरे के पूरे देश में अल्पसंख्यक एक भी जीत के किसी पार्टी से आ ही नहीं रहा है, या आपकी पार्टी उस लायक नहीं है कुछ अल्पसंख्यक को जिता सके, या आप अपनी कुव्वत का इजहार कर रहे हैं। आपको बहुत बहुत धन्यवाद इसके लिए। अब मैं दूसरी बात कहता हूँ कि देखिए, इन्होंने जो है वो विषाक्त कर दी है राजनीति। अभी आपने देखा कि हमारे मित्र जो है मुद्दों पे बात कह रहे थे और अमित शाह जी ने किस चीज पर बात कही? उस चीज पर बात कही जो ram mandir उन्होंने कभी बनवाया ही नहीं, सिर्फ तोड़ा उसे। क्यों कह रहा हूं? क्योंकि जब सुप्रीम कोर्ट ने एक वर्डिक्ट दे दिया, उसमें उन्होंने बताया कि वो ram mandir था, तो आपने जो उकसा करके आपराधिक कार्रवाई करवा के गिरवाया था, ये हम नहीं कह रहे, सुप्रीम कोर्ट ने कहा कि आपराधिक कार्रवाई आपने करवाई और डिमोलिश किया जो ram mandir था, तभी तो वो ram mandir बन रहा है। तो ram mandir आपने गिराया था, आपने कोई दूसरा ढांचा नहीं गिराया। अब मैं तीसरी बात कह रहा हूं कि ये 29 साल तक रामलला को टेंट पर बैठाए रहे, लेकिन आस्था के पीछे उनके छिप करके इन्होंने कम से कम 3 बार सत्ता नसीन हुए और उसके बावजूद भगवान श्री राम के लिए ना कोई अध्यादेश लाए और ना कोई मंदिर बनाने के लिए अगुवाई की। हाँ, एक बात जरूर किया, हकमारी में ये सबसे आगे हैं। और मैं आपको बता रहा हूं कि जो वर्डिक्ट जिनके याचिकाओं पर आया, जैसे अखिल भारतीय हिंदू महासभा जिसके इस समय राष्ट्रीय अध्यक्ष हैं चक्रपाणी महाराज, धर्मदास जी महाराज और शंकराचार्य महाराज।
लेकिन कपीश जी, अब तो ये तारीख बता रहे हैं ना, अमित शाह ने तो तारीख भी बता दी कि 1 जनवरी 2024 को मंदिर का निर्माण हो जाएगा।
नहीं, वो तो दूसरों के मेहनत पे अपनी तारीख बता। भाई, आपने चक्रपाणी जी के मेहनत पे पानी फेर दिया। जो आपने राम मंदिर निर्माण ट्रस्ट बनाया उसमें किसी भी संत को आपने जगह नहीं दी, जो कि पहले कंप्लेनेंट, पहले याचिका थे उनकी चक्रपाणी महाराज की, दूसरी धर्मदास और तीसरी जी शंकराचार्य। आपने किसी भी पिटिशनर को तो आपने ram mandir ट्रस्ट में जगह ही नहीं दी, और आपने उन लोगों को जगह दी जिनकी जेबें गर्म हो रही हैं। आपने देखा कि 20 लाख की जमीन कैसे 2 करोड़ में 5 मिनट के अंदर खरीदी जाती है। तो ये सारी चीजें हैं। भारतीय जनता पार्टी के अमानत में खयानत का रिश्ता है, वो सामने खुल करके आया है।
ठीक है, ठीक ठीक, मेरे पास समय की आज थोड़ी सी कमी है, मेरे पास समय की कमी है, इसलिए जल्दी।
नमस्कार, मैं हूं मानक गुप्ता। अगर आपको हमारा ये वीडियो पसंद आया हो तो इसे लाइक और शेयर जरूर करें और हां, हमें सब्सक्राइब और फॉलो करना ना भूलें ताकि आप देश और दुनिया की कोई खबर मिस ना करें। तो जुड़े रहिए हमारे साथ और देखते रहिए News24.